Hello friends, welcome back to Jobs Humsafar. तो चलिए आज हम लोग अपने इस world geography के सेकंड वीडियो की ओर हैं और आज हम लोग Asia के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो चलिए अपने इस सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कुछ फैक्ट Asia के बारे में। तो सबसे पहले मैं बोलना चाहूँगा कि जो Asia है उसे सभ्यता का पालना कहा जाता है, ठीक है। इसे आप नोट डाउन भी करते चलिएगा, मैं बोल रहा हूँ उसे ही आप नोट डाउन कीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर होगा, आपकी क्लास जल्दी जल्दी पूरी होती जाएगी। चलिए, तो इस Asia को क्या बोला जाता है? सभ्यता का पालना। फर्स्ट पॉइंट आप नोट डाउन कीजिए और उसके बाद आगे बढ़िए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो हमारे Asia में ही हुई थी, ठीक है, और वो सिंधु नदी के तट पे हुई थी। एक ये हो गया। दूसरा एग्जाम्पल है जो आपका इराक है, यहाँ पे वहाँ पे मेसोपोटामिया की सभ्यता या फिर सुमेरियन सभ्यता का उद्गम माना जाता है। तो कहीं ना कहीं से हम सभ्यता का पालना बोलते हैं। यदि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए सभ्यता का पालना किसे बोलते हैं, तो बिल्कुल Asia को बोलते हैं। चलिए अगला जो हमारा फैक्ट है वो रहेगा कि आखिर कौन-कौन से देश हैं जो विषुवत रेखा से होकर गुजरते हैं, यानी किस देश में विषुवत रेखा गुजरती है, इस चीज़ के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो चलिए, और साथ ही साथ देखेंगे कि आखिर कौन-कौन सा कंटिनेंट है, महाद्वीप है, वहाँ से विषुवत रेखा गुजरती है। तो चलिए देखिए, हम लोग सबसे पहले तो एक नंबर पे देख लेते हैं यहाँ पे कि हमारा खुद Asia है, ठीक है। दूसरे नंबर पे यहाँ पे हो गया Africa, और तीसरा नंबर यदि आप देखना चाहें यहाँ पे इस तरफ हो जाएगा आपका साउथ अमेरिका, यहाँ से भी क्रॉस करती है। तो यहाँ पे आप नोट डाउन कीजिए, विषुवत रेखा तीन महाद्वीपों से गुजरती है, जिसका नाम है दक्षिणी अमेरिका, आपका हो गया Africa, और साथ ही साथ तीसरा आपका हो गया Asia. चलिए एक पॉइंट तो आप नोट डाउन कर लिए। अब जो अगला फैक्ट है उसके बारे में हम लोग देखेंगे, क्योंकि Asia के बारे में देख रहे हैं तो आखिर कौन-कौन से देश से, Asia के किस-किस देश से हमारी ये विषुवत रेखा गुजरती है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं, क्योंकि हमें दिखेगा जूम आउट करने के बाद ही। चलिए एक देश तो हमें दिख रहा है यहाँ पे इंडोनेशिया, ठीक है। इंडोनेशिया से हमारा ये जो विषुवत रेखा है वो क्रॉस करती है। इसके अलावा और कहाँ से करती है इसको भी देखना जरूरी है। चलिए तो हमारा अगला जो देश है वो है मालदीव। तो उसको ढूंढने के लिए हम लोग थोड़ा सा फिगर को जूम आउट करते हैं। देखिए यहाँ पे मालदीव आपका है जहाँ से विषुवत रेखा गुजरती है। तो एक तो मालदीव आपका हो गया और दूसरा क्या हो गया, इंडोनेशिया। तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। दो देश है, एक मालदीव और सेकंड इंडोनेशिया, जहाँ से विषुवत रेखा गुजरती है। और ये दोनों देश कहाँ हैं, तो हमारे Asia महाद्वीप में है। चलिए हम लोग नेक्स्ट जो बातें देखेंगे वो इंडोनेशिया के बारे में जानेंगे कि आखिर इंडोनेशिया जो है वो किन-किन देशों से मिलकर बना हुआ है, सॉरी किन-किन द्वीपों से मिलकर बना हुआ है। चलिए तो यहाँ पे जो हमारा इंडोनेशिया है ये, ठीक है, वो तेरह हजार द्वीपों से मिलकर बना हुआ है। तो यदि आपसे पूछे कि जो हमारा Asia है उसमें किस देश का सबसे ज़्यादा द्वीप है, तो आप बोलिएगा इंडोनेशिया का सबसे ज़्यादा द्वीप है, लगभग तेरह हज़ार के आसपास। तो उसमें कुछ जो मुख्य जो द्वीप होंगे उसको आप नोट डाउन कीजिएगा। चलिए तो उसे हम लोग ढूंढने की कोशिश करते हैं कि आखिर कौन-कौन सा जो देश है, सॉरी कौन-कौन सा जो द्वीप है वो इम्पोर्टेंट है। तो चलिए सबसे पहले नोट डाउन करते चलिएगा। एक हो गया आपका सुमात्रा, जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, देखिए नॉर्थ सुमात्रा और साउथ सुमात्रा, यानी ये पूरा सुमात्रा आपका हो गया, ठीक है, पहला नंबर लिखते चलिए साथ ही साथ। दूसरा नंबर आपका हो गया जावा, ठीक है, जो आपको नीचे दिखेगा थोड़ा, ठीक, जो जावा है वो आपको नीचे दिखेगा, देखिए यहाँ पे ये जो हो गया आपका जावा हो गया। थर्ड नंबर पे जो आपका आता है वो है बोरोनियो। तो जो बोरोनियो है वो आपको कुछ यहाँ पे दिख जाएगा, मैं दिखाना, दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। चलिए बोरोनियो जो है वो आपको इस तरफ ऊपर में दिखेगा, ठीक है। इसे आप अपने मैप में ढूंढने का कोशिश कीजिए कि आखिर बोरोनियो है कहाँ पे। और उसके बाद अगला जो है सुलावेसी, ठीक है, तो अगला आप नोट डाउन कीजिए सुलावेसी। देखिए यहाँ पे सुलावेसी आपका हो गया। फिर उसके बाद न्यू गिनिया, न्यू गिरिया आपका हो गया, तो उसे भी नोट डाउन कर लीजिए। तो फिर से मैं नाम ले लेता हूँ, आप जल्दी से नोट डाउन कीजिए। पहला हो गया हमारा सुमात्रा, ठीक है, मैं एक एक अक्षर लिखते जा रहा हूँ, आप पूरा लिखते जाइए। सेकंड नंबर पे आपका हो गया जावा, थर्ड नंबर पे हो गया आपका बोरोनियो, फोर्थ नंबर पे आपका हो गया सुलावेशी और फिफ्थ नंबर पे हो गया न्यू गिरिया। इन सभी में से जो सबसे बड़ा है द्वीप, उसके बारे में अब हम लोग चर्चा करेंगे। तो इसमें जो सबसे बड़ा द्वीप है वो आपका हो जाएगा यहाँ पे जो थर्ड नंबर में है बोरोनियो। तो आप नोट डाउन कीजिए कि इंडो-, इंडोनेशिया का सबसे बड़ा द्वीप जो है वो है बोरोनियो। और इस बोरोनियो पे किसका किसका अधिकार है, इस चीज़ के बारे में भी हम लोग जानने का कोशिश करेंगे। चलिए, तो हम लोग अभी देखेंगे कि आखिर जो बोरोनियो है उस पे किसका किसका अधिकार है। ठीक है, देखिए बोरोनियो तो दिख गया यहाँ पे, इस पे अधिकार किसका किसका है ये नोट डाउन कीजिए। इस पे तीन देश का अधिकार है। ठीक है, वो तीन देश कौन है? तो पहला तो इंडोनेशिया हो गया, सेकंड नंबर पे आपका मलेशिया हो गया और थर्ड नंबर पे आपका ब्रुनेई हो गया। इसे आप नोट डाउन करते चलिए कि जो आपका बोरोनियो द्वीप है, जो इंडोनेशिया का सबसे बड़ा द्वीप है, तो इस पे किसका किसका अधिकार है। तो first one is Indonesia, second one is Malaysia और तीसरा जो है वो है ब्रुनेई। तो ये फैक्ट हो गए। अब इसके बाद और भी चीज़ें हम लोग देखते चलेंगे, साथ में आप लिखते चलिए। चलिए, तो अब हम लोग देखेंगे कि आखिर जो हमारा Asia है उसमें जो मुख्य देश हैं उनमें से क्षेत्रफल के आधार पे उन देशों को देखेंगे। और उसके साथ ही साथ Asia के अलावे, यानी कि Asia के साथ साथ हम लोग पहले तो ओवरऑल वर्ल्ड में, यानी कि इन सातों कॉन्टिनेंट में जो सबसे बड़े देश हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं अभी फिलहाल क्षेत्रफल के दृष्टि से आखिर जो सात बड़े देश हैं उनका नाम क्या-क्या है। तो सबसे पहले नोट डाउन करते चलिएगा आप लोग, मैं वहाँ पे टिक आउट करते चल रहा हूँ। चलिए, जो सबसे पहला बड़ा देश है वो हमारा है russia, इसे नोट डाउन कीजिए। सेकंड नंबर पे जो देश है हमारा वो हो जाएगा कनाडा, जो कि आपको कहाँ दिखेगा, उत्तरी अमेरिका में दिखेगा। जो तीसरा बड़ा देश है वो हो जाएगा यूएसए, वो भी उत्तरी अमेरिका का देश है। जो चौथा नंबर का देश है, हम लोग सीरियल वाइज देख रहे हैं, सबसे ज़्यादा ज़्यादा बड़ा russia, फिर कनाडा, फिर यूएसए, उसके बाद फिर हम लोग फिर से वापस Asia में आएंगे, उसके बाद आपका हो जाएगा china, ठीक है, फोर्थ नंबर पे। फिर फिफ्थ नंबर पे आपका हो जाएगा ब्राज़ील, ठीक है, जो आपको साउथ अमेरिका में दिखेगा। फिफ्थ फिफ्थ नंबर यानी पाँचवें नंबर पे ब्राज़ील। छठे नंबर पे आपको दिखेगा ऑस्ट्रेलिया। क्षेत्रफल की दृष्टि से हम लोग देख रहे हैं, छठे नंबर पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें नंबर पे हमारा प्यारा भारत। चलिए, तो हमारा सातवें नंबर पे क्षेत्रफल की दृष्टि से हमारा india आता है। तो इस चीज़ को आप नोट डाउन कीजिए। सबसे बड़ा कौन है? तो आपका russia हो गया, और जो हमारा स्थान है यानी कि india का स्थान है वो है सेवन्थ नंबर का, ठीक है। इन दो चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान में रखेंगे और ये भी चीज़ ध्यान में रखेंगे कि इन सात बड़े देशों में से जो तीन हैं वो हमारे Asia के हैं। जो तीन बड़े देश हैं वो हमारे Asia के हैं। चलिए, तो हम लोग अब आगे कुछ और भी फैक्ट देख लेते हैं। तो अभी तो हम लोगों ने क्षेत्रफल के आधार पे देखा, अब उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे जनसंख्या के आधार पे। तो जनसंख्या के आधार पे भी नोट डाउन करते चलिए, जो भी मुख्यतः तीन चार देश हैं उसका नाम आप ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहले जो हो जाएगा वो हो जाएगा china, उसके बाद india सेकंड नंबर पे, थर्ड नंबर पे आपका हो जाएगा यूएसए, फोर्थ नंबर पे आपका हो जाएगा इंडोनेशिया। ये जो आपका नंबरिंग है वो हो गया जनसंख्या के आधार पे, ठीक है, पॉपुलेशन, पॉपुलेशन के आधार पे आपका जो ये है नंबर है, china, india, यूएसए और इंडोनेशिया। तो इसको नोट डाउन कर लीजिए। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अगला जो हमारा फैक्ट है वो है हिंद महासागर, यानी कि जो Indian Ocean था हमारा, हम लोगों ने जो पीछे पिछले वीडियो देखा था उसमें जाना था कि हमारा पांच ओशियन है जो मुख्यतः है, ठीक है। उसमें से जो Indian Ocean है उसमें एक द्वीप है मेडागास्कर, ठीक है, वो आपको अफ्रीका के पास दिख रहा होगा, लेकिन ये Indian ocean का द्वीप है। तो, तो आपसे क्वेश्चन कुछ इस तरह का पूछा जाएगा कि Indian ocean का सबसे बड़ा द्वीप का नाम बताइए। तो Indian ocean का सबसे बड़ा द्वीप क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा मेडागास्कर। इसे नोट डाउन करते चलिए। और यदि आपको पूछे कि दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप, ठीक है, वर्ल्ड वाइड पूछे, ठीक है, वर्ल्ड वाइड आपसे पूछा जा रहा है कि दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है, तो आप वहाँ पे ग्रीनलैंड बोलोगे। क्या? ग्रीनलैंड, ठीक है। हम लोग पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था कि ये जो ग्रीनलैंड है वो तो North america का भाग है, लेकिन इस पे अधिकार किसका है? वो अधिकार है डेनमार्क का। और ये जो ग्रीनलैंड है वही दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप है। तो ये फैक्ट भी हो गई, इसे नोट डाउन करते चलेंगे हम लोग। यहाँ पे आप लोग वाइट कलर देख रहे होंगे, ये वाइट कलर बेसिकली बताता है कि यहाँ पे लोग ना के बराबर रहते हैं, यानी कि यहाँ पे पूरा आइस से भरा हुआ है पूरा का पूरा। और यदि कुछ लोग रहते भी हैं तो वहाँ पे इग्लू बनाकर रहते हैं, ठीक है, इग्लू में रहते हैं। वहाँ कुछ लोग रहते भी हैं तो वहाँ पे इग्लू में रहते हैं। और इग्लू होता क्या है? तो बर्फ से बना एक घर होता है जिसमें बाहर से ज़्यादा टेम्परेचर अंदर होता है। यदि मान लीजिए बाहर आपका है जो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है तो अंदर आप जाइएगा तो दो तीन डिग्री सेल्सियस आपको मिल जाएगा। मैं एक एग्जाम्पल लेकर आप लोगों को बताया। चलिए, तो ये भी बात मैं बता दिया कि इस पे है जो राजनीतिक अधिकार किसका है? डेनमार्क का है। लेकिन ये है जो द्वीप है किसका? North america का द्वीप है। तो इन सभी चीज़ को आप नोट डाउन करते चलेंगे। चलिए, जो नेक्स्ट फैक्ट है हमारा वो कुछ इस प्रकार का है कि चलिए देखिए, दुनिया का कौन सा वैसा देश है जो सबसे अधिक देशों से सीमा बनाता है, ठीक है। हम लोग अब बात करेंगे सीमा की कि सबसे अधिक देशों से सीमा कौन बनाता है, बॉर्डर की, ठीक है। तो बॉर्डर की बात करें यदि हम तो एक हो जाएगा russia और एक हो जाएगा china. ये जो दो देश है वो समान रूप से चौदह चौदह देशों से बॉर्डर बनाते हैं, तो इनका नंबर फर्स्ट हो गया। यदि आपसे पूछे सबसे ज़्यादा कौन देश है जो दूसरे देशों से बॉर्डर बनाता है, तो russia भी वहाँ पे आंसर होगा और china भी हो सकता है, क्योंकि दोनों चौदह देशों से बॉर्डर बनाते हैं। इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा।
चलिए हम अपने बढ़ते हैं नेक्स्ट फैक्ट की ओर, और हम लोग इसके बारे में डिस्कस करते हैं। इस Asia के अब पूरे क्षेत्र के बारे में डिस्कस कर रहे हैं कि आखिर Asia कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। तो जैसा जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैप में, देखिए एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे ये आ जाएगा कि जो रूस है, ठीक है, जो रूस है वो Asia के साथ साथ Europe में भी फैला हुआ है, ठीक है। एक लाइन में इस तरह से ड्रॉ कर देता हूँ, इस तरह का एक है Ural mountain, Ural mountain, Ural पर्वत, जिसके द्वारा हमारा जो Asia है वो डिवाइड होता है किससे, Europe से। ये यूराल माउंटेन के दूसरे साइड भी russia का अधिकार है। उसके साथ केवल यूराल माउंटेन ही डिवाइड नहीं करता है, उसके साथ साथ जो भी चीज़ें डिवाइड करती है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ यहाँ पे और दिखा रहा हूँ साथ ही साथ। चलिए देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, देखिए मैं जूम करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये आपका हो गया कैस्पियन सी, तो यूराल माउंटेन के साथ कैस्पियन सी, उसके बाद यहाँ पे दिखेगा आपको ब्लैक सी, और तीसरा नंबर पे आपको दिखेगा मेडिटेरियन सी। तीन सी यहाँ पे दिखा, एक कैस्पियन सी, ब्लैक सी, यहाँ पे कैस्पियन सी, यहाँ पे ब्लैक सी और यहाँ पे मेडिटेरियन सी, और उसके अलावा जो है यूराल पर्वत। तो इन चार जो फैक्टर है इन्हीं के द्वारा है जो Asia और Europe एक दूसरे से अलग होते हैं, इनको डिवाइड किया गया है इसी तरह से। तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखेंगे। और फिर जो नेक्स्ट फैक्ट है हमारा वो हो जाएगा कि भूमध्य सागर और लाल सागर, ठीक है, यानी मेडिटेरियन सी और रेड सी के बीच में कौन सा देश है, इस चीज़ को भी हम लोग ढूंढ लेते हैं कि आखिर मेडिटेरियन सी और रेड सी के बीच में कौन सा देश है। तो हम लोग अभी रेड सी के बारे में डिस्कस नहीं किए हैं। यहाँ पे यूराल माउंटेन था, यहाँ पे कैस्पियन सी था, ये ब्लैक सी था और ये मेडिटेरियन सी था। अब जो हमारा लाल सागर यानी कि रेड सी है वो यहाँ पे है, ठीक है। तो इस रेड सी और मेडिटेरियन सी, ठीक है, इसके बीच कौन सा देश है ये आपको पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे बिल्कुल मिस्र है, यानी कि इजिप्ट, जिसे इजिप्ट के नाम से भी जाना जाता है। और यहीं पे स्वेज नहर बनाया गया था। उस नहर को भी मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। चलिए उस नहर को भी आप देखने का प्रयास कीजिए। देखिए ये आपका हो गया रेड सी, यहाँ पे देख रहे होंगे रेड सी, ठीक है। उसके बाद ये आपका है मेडिटेरियन सी, ठीक है। इन दोनों को कनेक्ट कैसे करता है जो आपका स्वेज नहर है उसको देखने का प्रयास कीजिए, उसमें दिखाने का प्रयास करवा रहा हूँ आपको। उसी को बोलते हैं स्वेज कनाल, स्वेज नहर। देखिए जूम आउट करने के बाद आपको कुछ दिख रहा होगा इस प्रकार का, और यही वो नहर माना जाता है जिसके द्वारा Europe और Asia के बीच का डिस्टेंस है जो घटा है। देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से ले जाकर मैं आपको मेडिटेरियन सी तक ले जाऊँगा। चलिए ठीक है, देखिए यहाँ से होते होते मेडिटेरियन सी की तरफ आप चले जाइएगा, ठीक है। यहाँ पे मेडिटेरियन सी, रेड सी और मेडिटेरियन सी को स्वेज कनाल कनेक्ट करती है, और वहाँ पे जो देश है वो है आपका मिस्र, जिसे हम लोग इजिप्ट भी बोलते हैं। तो ये जो स्वेज कनाल है उसके बारे में कुछ डिस्कस कर लेते हैं हम लोग। ये जो स्वेज कनाल है वो बना कब? 1869 में, ठीक है। स्वेज कनाल बना कब? 1869 में। इसकी लेंथ की बात करें यदि हम तो इसको जो, इसका जो लेंथ है 162 किलोमीटर, 162 किलोमीटर है। और यही जो है वो Europe और Asia के बीच जो व्यापार हो रहे हैं उसका मुख्य वजह है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा डिस्टेंस ही घटा दिया। यदि ये स्वेज कनाल जब पहले नहीं था तो कैसे लोग जाते थे, इस चीज़ को आप देखिए। आप हिस्ट्री में पढ़े होंगे, कुछ स्पेनिश लोग आए भारत में, कुछ इंग्लैंड वाले आए, यूनाइटेड किंगडम वाले, कुछ फ्रांसीसी लोग आए और कुछ कुछ जो पुर्तगालीज लोग आए थे, यानी यूरोपियन कंट्री के जो लोग आते थे वो भारत किस प्रकार से आते थे। ये तो स्थल मार्ग पहले से था ही, लेकिन स्थल मार्ग के अलावे यदि मैं बात करूँ जल मार्ग की, तो उसके लिए उन्हें ये वाला पूरा का पूरा पोर्शन घूमना होता था, ठीक है। देखिए इसके बाद वो आते थे यहाँ पे आगे बढ़ते बढ़ते Cape of Good Hope South Africa के पास, इसके बाद इस तरह से यहाँ पे भारत में वो लैंड किए थे, ठीक है, कालीकट के तट पे। चलिए ये चीज़ को तो चलिए इतना दूर से नहीं गए थे वो, बेसिकली वो जो आते हैं वो इसके नज़दीक से ही आते हैं, ठीक है। वो इस वजह से क्योंकि उन्हें पता चलता रहे कि आगे जो आने वाला जगह है वो कौन सा। चलिए ठीक है, कुछ इस प्रकार से वो लोग आए थे। चलिए तो और भी कुछ मुख्य फैक्ट जो बचे हुए हैं उसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो एक है अरल सागर। चलिए अरल सागर को हम लोग ढूँढने का प्रयास करते हैं कि आखिर जो अरल सागर है वो कहाँ पे है, ठीक है। तो बेसिकली मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, यहाँ से आप नोट डाउन भी कर सकते हैं कि जो अरल सागर है इसे नोट डाउन ही कर लीजिए तो बेहतर होगा कि किस किस देश से सीमा बनाती है। तो वो जो सीमा बनाती है वो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान से सीमा बनाती है, ठीक है। जो अरल सागर है वो कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान से सीमा बनाती है। उसे मैं ढूँढने का प्रयास कर रहा हूँ मैप में, चलिए उसे आप नोट डाउन ही कर लीजिए पहले। ये जो हमारा हो गया कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान, इन दो देशों के बीच में अरल सागर सीमा बनाती है। कहीं ना कहीं यहाँ पे होना चाहिए वो अरल सागर। इसे आप अपने मैप में देखिएगा तो आसानी से दिख जाएगा, क्योंकि हम मैं गूगल मैप का सहारा ले रहा हूँ थोड़ा सा। चलिए अगला जो फैक्ट है हमारा वो है Asia का सबसे बड़ा लैंडलॉक स्थल रुद्र देश कौन सा है, तो वो हो जाएगा आपका कजाकिस्तान, ठीक है। अगला पॉइंट क्या नोट कीजिएगा, कजाकिस्तान है जो Asia का सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री है। बढ़ते हैं हम लोग आगे कुछ फैक्ट की ओर।
देखिए यहाँ पे हमें मंगोलिया दिख रहा है। ये जो मंगोलिया है ये भी एक लैंडलॉक कंट्री है जो आपका russia, ठीक है, और china के बीच बॉर्डर पे स्थित है। इन दोनों से बॉर्डर बनाता है। तो इसको भी नोट डाउन कीजिए, मंगोलिया केवल russia और china से बॉर्डर बनाता है। और साथ ही साथ एक और फैक्ट कि russia और china के बीच में एक नदी है, वो नदी अमौर नदी कहलाता है, ठीक है, उसको भी आप नोट डाउन कर लीजिए। कौन सा नदी? अमौर नदी, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, अमौर नदी किसके किसके बीच में सीमा बनाती है? तो आपका russia और china के बीच में सीमा बनाती है। आगे हम लोग देख लेते हैं जो भी इम्पोर्टेंट देश हैं उसके बारे में थोड़ा सा। तो अगला जो हमारा इम्पोर्टेंट देश है वो है जापान, ठीक है। और ये जापान किस तरह, किस तरफ स्थित है इसके बारे में, तो china के है जो आपके ईस्ट में स्थित है, आप बोल सकते हैं russia के साउथ में स्थित है। और india के रेफरेंस में यदि आपको पूछा जाए तो इधर तो आपका ईस्ट हो गया और इधर नॉर्थ हो गया, ठीक है। तो आप नॉर्थ ईस्ट में बोल सकते हैं कि india के नॉर्थ ईस्ट में china सॉरी जापान का लोकेशन है। अब जापान के अलावे और यदि हम लोग देखें तो बात करेंगे फिलीपींस के बारे में कि आखिर ये जो फिलीपींस है वो है कहाँ। चलिए, तो एक जो देश हुआ वो हुआ फिलीपींस, फिलीपींस के द्वीप समूह, जिसका राजधानी आपका कहाँ हो जाएगा? मनीला, ठीक है। चलिए, ये सभी चीज़ें हो गई। और भी बातें हम लोग इसके साथ साथ करेंगे और कुछ फैक्ट जो भी है वो उसे नोट डाउन आप करते चलिएगा। जो हमारा मालदीव है वो हमारे Asia का सबसे छोटा देश है, इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हैं कि Asia का सबसे छोटा देश है जो मालदीव है। और साथ ही साथ सबसे बड़ा प्रायद्वीप बोली जाए तो अरब प्रायद्वीप, अरब प्रायद्वीप का सबसे बड़ा देश यदि बोला जाए, अरब प्रायद्वीप का सबसे बड़ा देश तो आप बोलेंगे सऊदी अरब, ठीक है। अरब प्रायद्वीप का सबसे बड़ा देश जो है वो क्या हो जाएगा? सऊदी अरेबिया, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे।
चलिए, तो लगभग Asia का हम लोगों ने ओवरऑल पोर्शन कवर किया और इसके साथ यदि कुछ फैक्ट छूट गए हैं तो उसे आप बता सकते हैं कमेंट में कि ये सभी फैक्ट छूट गए हैं, उसके बारे में भी डिस्कस कर लिया जाएगा, क्योंकि अभी हम लोग का मैप वाला पोर्शन ही चलेगा, क्योंकि इससे कहीं ना कहीं कंप्लीट हो जाता है कि कौन सा नदी कहाँ है, कौन सा सी कहाँ है, कौन सा झील कहाँ है, ये सभी चीज़ें यहाँ से कंप्लीट होती जाती है। चलिए, जय हिंद, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में अपने नए पोर्शन के साथ, ठीक है, जिसमें हम लोग देखेंगे Asia के बाद और जो पॉइंट होंगे जैसे Europe के, ठीक है, अगले पोर्शन में हम लोग Europe के बारे में देखेंगे। तो thanks for watching this video. जय हिंद।